आप सांसर संजे सिंग ने बीजीपी पर निशाना साथ भी बोला कि प्रधान मंतर जी को अपनी विदाई की वक्त अडानी अंबानी का फ्रस्ट चान याद आ रहा पांसर रुपे बैंक बैलेंस वाले किशान की घर एडी पहुँच गई तो अडानी अंबानी की घर क्यों नहीं पहुँची प्रधान मंतर जी को तो टैंपो नंबर भी याद है जैन सातियों पिछले दस साल से मैं लगातार पूंजी पतियों के लूट का मुद्दा उठा रहा हूँ किस तरह से प्रधान मंतर नरेंद्र मोदी अपने दोस्तों के नाम देश की संपत्तियां करते जा रहे रेल हो, सेल हो, कोईला हो, बिजली हो, पानी हो, सडक हो, FCI हो, LIC हो, BPCL हो, हंदुस्तान की सारी संस्ताओं को बेचने का काम किया और अपने सबसे करीबी दोस्त अडानी के नाम पर उन्होंने सब कुछ नीलाम कर दिया पॉर्ट दिया, एरपॉर्ट दिया, कोयला दिया, गैस दिया, बिजली दिया, बड़ी बड़ी खादाने दी, धाई लाख करॉर mano रूपए का करजा दिया, मैंने पार्लेमेंट में उनके सामने नारा लगाया, मोधी अडानी भाई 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 देश के खाई मलाई, राफेल प्रदानमंतरी जी आप कह wraENS गरें टिम्पू में घर धर के रुपिया पहुंचाया गया और आपके राज में पहुंचाया जा रह रह कि यह झार सो रुपय है जिस किसान के खाते में रहता है उसके घर में तो इडी पहुंच जाती है जब इतनी बड़ी जानकारी आप कारवाई करें अडानी अंबानी के उपर कि कहां और कैसे काला धन पहुंचाया गया मैं समस्ता हूं कि यह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी की हार की हतासा है और जैसे कहावत है कि जब जहाज डूबने लगता है तो चूहे सबसे पहले भागते हैं आज इनके चूहे जिनके नाम इन्होंने पूरे देश की संपत्ती लुटा दी वो अडानी अंबानी भी अब इनसे भाग रहे हैं और शायद अब मन मुताबिक काला धन और रुपिया जो इनको मिलना था वो नहीं मिल रहा है इन दोनों पूझी पतियों से इसलिए प्रधान मंत्री ने इनका नाम और जहां तक हम लोगों के मुद्दे उठाने का सवाल है प्रधान मंत्री जी मुझे मालूम नहीं आपको इस मृती दोस्त के सिकार हो गए हैं आप तो मुझे नहीं पता मैंने अपनी हर सभा में आपके लूट और आपके भ्रस्ताचार को उजागर किया है हर सभा में बता बतैकों का 15,200,000,000 रुपै किया है कैसे आपके दोस्त बैंकों का 1,000,000,000 ब्रू रूट के इंदुस्तान चुड़के भाग गए आप ने कभी कारवाई की नहीं अब आपके जाने का वक्त हो रहा है सरकार की बिदाई का वकत हो रहा है तो अब आपको अड़ानी अम्बान याद आ गए आज लेकिन इस देश की जंता आपकी असलियत अब जान चुकी है आपने इस देश को खोखला किया है भारत माता की संपतियों की लूट हुई है आपकी सरकार में और जंता आपको माफ नहीं करें जैहिंगे